एपिसोड 11 में हमने देखा कि कोलन को हैंड ऑर्गेनाइजेशन के सच के बारे में पता चल गया है। वहीं दूसरी तरफ क्लेयर ने Danny की हेल्प की ताकि उसकी जख्म ठीक हो जाए। Joy और हारलॉर्ड मिलके Bakuto के अकाउंट को बंद कर देते हैं, जिससे वो Bakuto को हरा सके। तो अभी यहाँ से हम एपिसोड 12 की कहानी को देखेंगे, जिसका नाम है बार the big boss. तो एपिसोड की शुरुआत होती है Ward से, जिसे मेंटल hospital में बेड से बांध कर रखा था। Ward को हेल्यूसिनेशन होते हैं कि उसके पिता हारलॉर्ड उसे मारने आ गए हैं, पर तभी वह hospital की नर्स आती है, जिसे देखकर Ward उसे पैसे ऑफर करता है और कहता है कि मुझे अपनी बहन को बचाना है, इसलिए मुझे यहाँ से जाने दो। पर नर्स उसका कुछ नहीं सुनती और उसे सोने के लिए कहती है और वहां से चली जाती है। तभी वह Bakuto Ward से मिलने आता है और उसके आईवी में ड्रग्स को इंजेक्ट करता है ताकि Ward थोड़ा शांत हो सके। Bakuto Ward को ऑफर देता है कि अगर तुम मुझे Danny जिंदा ला कर दोगे तो मैं तुम्हारे पिता हारलॉर्ड को मार दूंगा और तुम्हारी कंपनी भी वापस दे दूंगा। Ward इस डील के लिए तैयार भी हो जाता है। दूसरी तरफ हमें Ward और Joy दिखते हैं और वो दोनों बातें कर रहे थे कि हारलॉर्ड के मौत के पहले वो दोनों क्या क्या किया करते थे। इसी बातों के बीच में उस रूम में Ward आता है और Joy को वहां से चलने के लिए कहता है। Ward Joy को समझाता है कि हारलॉर्ड जब से मर के वापस जिंदा हुआ है वो कोई अच्छा इंसान नहीं है, वो तुम्हारा काम होने के बाद तुम्हें भी मार देगा। पर Joy उसका सुनती नहीं, क्योंकि तेरह साल बाद उसे अपने डैड मिले थे, इसलिए Ward उसे जबरदस्ती वहां से लेके जाता है। पर Ward और Joy वहां से जाने से पहले ही Bakuto और उसके आदमी वहां आते हैं और उन तीनों को पकड़ लेते हैं। यह Bakuto हारलॉर्ड का सर अपने तलवार से काटने वाला था और उससे पहले Bakuto Danny को वीडियो कॉल करता है। Danny कोलन का इलाज कर रहा था और कोलन अभी भी शॉक में थी कि उसके ट्रेनर ने उसे मारने की कोशिश की। तभी Danny को Bakuto का कॉल आता है, जिसमें Bakuto दिखाता है कि उसने हारलॉर्ड, Joy और Ward को पकड़ कर रखा है और अगर वो तीस मिनट में वहां नहीं आया तो वो हारलॉर्ड को मार देगा। Bakuto कॉल के बीच में ही Joy को गोली भी मारता है और Danny से कहता है कि अगर वो यहाँ नहीं आया तो हारलॉर्ड और Joy दोनों मरेंगे। तीस मिनट खत्म होने वाले थे, इसलिए Bakuto हारलॉर्ड को मारने वाला था, पर मरने से पहले हारलॉर्ड कुछ लास्ट वर्ड्स कहता है। हारलॉर्ड Ward को अपने लाइफ की सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट बोलता है और Joy को सॉरी बोल के मरने के लिए तैयार हो जाता है। Bakuto हारलॉर्ड को मारने से पहले ही Danny वहां पहुंच जाता है, इसलिए वो लोग हारलॉर्ड को छोड़ देते हैं। Bakuto Danny को हथकड़ी लगाकर अपने साथ कहीं लेके जा रहा था। Bakuto लिफ्ट में कहता है कि अगर Danny उनके ग्रुप में आ गया तो वो दुनिया का सबसे बेहतरीन फाइटर बनेगा। Danny यहाँ ध्यान लगाता है, जिससे उसकी एनर्जी उसके हाथ में आती है और वो अपना Iron fist बनाकर हथकड़ी को तोड़कर फ्री हो जाता है। Danny यहाँ Bakuto और उसके गार्ड से लड़ने लगता है, पर तभी वह Davos और कोलन भी आके Danny की हेल्प करते हैं। फाइट के बीच में Bakuto वहां से भाग जाता है और तीनों उसका पीछा करते हुए एक टेम्पल में पहुंच जाते हैं।
यहाँ Bakuto कोलन को टीस करता है और कहता है कि कोलन हैंड ऑर्गेनाइजेशन की सबसे कमजोर फाइटर है, क्योंकि वो बस बच्चों को सिखाने वाली एक कमजोर टीचर है। कोलन इसीलिए गुस्सा होकर अकेले ही अपने ट्रेनर Bakuto से लड़ने जाती है। देखते ही देखते Bakuto हार जाता है, पर कोलन उसे जान से नहीं मारना चाहती, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अगर कोलन ने Bakuto को मार दिया तो उसमें और हमें कोई फर्क नहीं रहेगा। पर Davos ऐसा नहीं सोचता था, इसलिए वो एक नाइफ लेके Bakuto की जान ले लेता है। इसके वजह से Danny और Davos में फाइट होती है, जिसमें Davos का कहना था कि Danny एक अनवर्दी Iron fist है, जिसे कभी कुनलुंग शहर में आना ही नहीं चाहिए था। Danny गुस्से से Davos को Iron fist से मारने वाला था, पर वो ऐसा नहीं करता। पर Davos को इस बात से बुरा लगता है और Davos Danny को वही छोड़ के चले जाता है। जाने से पहले Davos कहता है कि कुनलुंग शहर के पास उसका प्रोटेक्टर नहीं है, इसलिए कोई भी उस पर आके अटैक कर सकता है। इसके बाद Ward और हारलॉर्ड Joy को hospital में एडमिट करते हैं और Ward hospital का फॉर्म फिल करने जाता है। कई दिनों बाद हारलॉर्ड लोगों के बीच में आया था, तभी उसे रियलाइज होता है कि बाहर के लोग कितने अजीब है। यहाँ हारलॉर्ड खुश था क्योंकि हैंड ऑर्गेनाइजेशन भी खत्म हो गई थी और अब वो पहले जैसे तीनों इस कंपनी को चलाएंगे। दूसरी तरफ Danny दिखता है जो कोलन के साथ उसके डोजो में जाता है। कुछ घंटे आराम करने के बाद कोलन एक म्यूजिक की आवाज़ से जाग जाती है और देखती है कि Danny अपनी मेडिटेशन कर रहा है, जिसे देखकर कोलन भी उसे ज्वाइन करती है। तभी Danny को Ward का मैसेज आता है कि वहां से भाग जाओ। Danny को कुछ समझ आने से पहले ही वहां DAE के लोग आते हैं, जो कि ड्रग्स की स्मगलिंग को पकड़ते हैं। इन लोगों को हारलॉर्ड ने वहां भेजा था ताकि वो Danny को फंसा सके, पर Danny और कोलन उनको मार के वहां से भाग जाते हैं और ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए this is movies mind signing off.